अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। और आज जो हमारा टॉपिक है वो है जी biological clocks and circadian rhythms. तो चलिए स्टूडेंट्स चलते हैं आज के टॉपिक पे। Welcome to bio Be. Ji students, आज हमारा टॉपिक है biorhythms या biological rhythms. बात ये होती है कि जो living बीइंग्स होते हैं, इंक्लूडिंग हम लोग यानी कि ह्यूमन बीइंग्स, हमारे यहाँ कुछ एक्टिविटीज़ जो होती हैं वो हम पर्टिकुलर वक्फ़ों के बाद दोहराते हैं, ठीक है। इन एक्टिविटीज़ को या इन रवैयों को हम कहते होते हैं biorhythms या biological rhythms, ठीक है। अगर हम biorhythms की एग्जांपल देखें तो जैसे हम जितने भी इंसान होते हैं वो दिन के टाइम जो है वो एक्टिव होते हैं और रात के टाइम जो है वो हम बेसिकली रेस्ट करते हैं। इसी तरह से अगर हम चमगादड़ों को देखें या बैट्स को देखें तो वो रात के टाइम एक्टिव होती हैं और दिन का टाइम जो है वो उनका रेस्ट का होता है। तो इस तरह की जो बिहेवियरल एक्टिविटीज़ होती हैं ये आपको तमाम जानदारों में मिलती हैं और वो वक्फ़ों के बाद रिपीट होती हैं। इन एक्टिविटीज़ को, इन रवैयों को हम biorhythms या biological rhythms कहते हैं। अच्छा, biological rhythms जो चौबीस घंटों के बाद होती हैं या एक दिन के बाद रिपीट होती हैं, उनको हम circadians कहते हैं। अच्छा, अगर आप देखें तो ये जो लफ्ज़ है circadian, ये लैटीन लैंग्वेज का लफ्ज़ है और लैटीन लैंग्वेज में बेसिकली दो लफ्ज़ थे, सिरका जिसका मतलब है अबाउट यानी कि मुतल्लिक, और डाइज यानी कि डे यानी कि दिन के मुतालिक। तो जब कोई भी ऑर्गेनिज़म ऐसी एक्टिविटीज़ को करता है जो एक दिन के बाद दोहराई जाती हैं, उनको हम circadians कहते हैं। ये तकरीबन एक दिन के बाद रिपीट होती हैं, इसीलिए हम इनको diurnal rhythms भी कहते हैं, ठीक है। तो ये diurnal rhythms भी कहलाते हैं, ठीक है। तो यहाँ हमने पढ़ा कि तमाम जानदारों में कुछ एक्टिविटीज़ पर्टिकुलर वक्फ़ों के बाद रिपीट होती हैं, वो biorhythms हैं। अगर biorhythms 24 घंटे के बाद हो रहे हैं या एक दिन के बाद हो रहे हैं तो हम उनको circadians कहते हैं। हम circadians को diurnal रिदम भी कहते हैं। अच्छा स्टूडेंट्स, ऐसा भी होता है कि कुछ ऐसे रवैये होते हैं, कुछ ऐसे biorhythms होते हैं जो ऑर्गेनिज्म जो है वो तीन सौ पैंसठ दिनों के बाद रिपीट करते हैं, इनको हम circannuals कहते हैं, ठीक है। तो ये यानी कि biorhythms दो किस्म के हमने डिस्कस कर लिए, एक है circadians जो एक दिन के बाद होंगे, एक है circannuals जो पूरे एक साल के बाद होंगे। अगर आप देखें तो ये लफ्ज़ भी दो अल्फाज पर मुश्तमिल है, सिरका यानी कि अबाउट, एनुअल को अगर हम देखें तो एनुअल का मतलब होता है सालाना यानी कि एक साल के बाद। अच्छा, अब सवाल ये पैदा होता है कि ये जो biorhythms हैं ये बेसिकली क्यों होते हैं।
बात ये होती है कि तमाम जानदार अपने जिस भी माहौल में रहते हैं उसमें बहुत सारी चीज़ें वक्फ़ों से बार बार आ रही होती हैं, जैसा कि दिन रात का बनना, ठीक है, इसी तरह से मौसमों का बनना, ठीक है, इसी तरह से जैसे हम आजकल की बात करें तो जैसे मौसम थो, थोड़ा सा ठंडा हो रहा है और इससे कुछ महीनों पहले मौसम थोड़ा गर्म था, ठीक है, या दिन थोड़ा गर्म था, ठीक है, इसी तरह से टाइड्स का बनना। तो जो हमारा इन्वायरमेंट होता है उसमें बहुत सारी तब्दीलियाँ होती हैं और जनरली वो रिपीट होती हैं, कभी सर्दी, कभी गर्मी, कभी बर्फ़बारी, कभी बारिश, कभी आंधी, कभी तूफ़ान। तो फिर उसके मुताबिक जानदार रिस्पॉन्ड करते हैं, ठीक है, जिसके नतीजे में biorhythms जो हैं वो बनते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपने देखा होगा कि जैसे ही दिन आता है तो हम एकदम एक्टिव हो जाते हैं और काम करने के लिए बहुत ज़्यादा एंथुजियास्टिक होते हैं, लेकिन जैसे जैसे रात होती जाती है हमारे काम करने की कैपेसिटी थोड़ी सी कम हो जाती है और मिस्टेक्स के चांसेस बढ़ते जाते हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली इसलिए होता है क्योंकि हम एक ख़ास इन्वायरमेंट में या एक ख़ास माहौल में काम करने के आदी होते हैं, ठीक है, या एक ख़ास टाइम तक काम करने के आदी होते हैं। तो इसीलिए जो है रात को रेस्ट करते हैं और दिन के टाइम काम करते हैं। तो इसीलिए ये हमारा जो बिहेवियर है, ये बायोरिदम, ये कहीं ना कहीं हमारा माहौल बना रहा है। लेकिन इसमें सिर्फ माहौल का कमाल नहीं होता, कभी कभार ऐसा भी होता है, बल्कि कभी कभार क्यों, हमेशा ही ऐसा होता है कि हर जानदार के अंदर एक इंटरनल क्लॉक होता है, एक इंटरनल रिदम होता है जो उसको बता रहा होता है कि जनाब फ्यूचर में ये माहौल में तब्दीली होगी, तो अपने आप को अभी से सेट कर लो ताकि आप माहौल की चेंजेस के मुताबिक रिस्पॉन्ड कर सको या प्रॉपरली प्रिपेयर हो सको, ठीक हो गया। जैसे फॉर एग्जांपल जितने भी ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनको जनरली पता होता है कि कब सर्दियाँ आने वाली हैं, तो उसमें जो ऑर्गेनिज़म ऐसे होते हैं जो अपनी खुराक का ज़ख़ीरा करते होते हैं सर्दियों के मौसम के लिए, वो बिफ़ोर विंटर सीज़न जो है वो अपनी खुराक को ज़ख़ीरा कर लेते हैं। इसी तरह से अगर कोई ऑर्गेनिज़म है उसको पता है कि उसने बहार के मौसम में फ्लावरिंग करनी है या अपने फ्रूट बनाने हैं या अपने फ्लावर्स बनाने हैं, तो वो उससे पहले ही अपने बर्ड्स को बनाना शुरू कर देता है, ठीक है। तो इस तरह से हर जानदार में एक इंटरनल रिदम होता है, एक इंटरनल क्लॉक होता है जो उनको हर वक्त बताता रहता है कि ये वक्त आने वाला है, ख़ुद को प्रिपेयर कर लो ताकि तुम उस वक्त के अकॉर्डिंग जो है वो रिस्पॉन्स पैदा कर सको, ठीक है। आपने भी ख़ुद को देखा होगा कि कभी कभार ऐसा होता है कि हम किसी इंटरनल इन्वायरमेंट में होते हैं और सुबह से काम करने लगते हैं, तो जैसे जैसे शाम होने लगती है तो हमें ख़ुद एहसास होने लग जाता है कि नहीं अब बहुत काम हो गया। हालांकि हमने बाहर जाके दिन को नहीं देखा होता कि रात ढल रही है, शाम हो रही है, लेकिन हमें ख़ुद इंटरनली पता होता है कि नहीं बस बहुत काम हो गया, अब रेस्ट करना है, ठीक है। तो हर जानदार के अंदर एक इंटरनल रिदम होता है जो उसको प्रिपेयर करता है इन्वायरमेंट में होने वाली चेंजेस के हवाले से, ठीक हो गया। तो हमने यहाँ पर पढ़ा कि biorhythm में एक इन्वायरमेंट का कमाल है, एक इंटरनल रिदम का कमाल है, ठीक है। अच्छा, अब हम देखेंगे कि biorhythms होते क्यों हैं। याद रखिएगा, मैंने आपको अभी कहा था कि biorhythms में आम तौर पर जो सबसे बड़ा कमाल है वो इन्वायरमेंट का होता है। तो जनरली जो हमारे biorhythms होते हैं वो हमेशा एक्सटर्नल स्टिमुलाई का रिस्पॉन्स होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल सर्दियाँ आ रही हैं तो यकीनन हर घर में इस तरह का सीज़न होगा कि जनाब जी कंबल निकाल लिए गए होंगे और इसी तरह से जो स्वेटर्स हैं, जो जर्सियाँ हैं या गर्म कपड़े हैं वो निकाल लिए गए होंगे। तो इस तरह से ये जो हमारी ये एक्टिविटी है जो हम हर सीज़न वाइज करते हैं कि जनाब जी जैसे ही सीज़न चेंज होता है तो उससे अकॉर्डिंग जो ड्रेसेस हैं या जो भी चीज़ें हैं उनको अरेंज कर लिया जाता है। तो ये जो हमारी एक्टिविटी है this is some external response, ठीक है, एक्सटर्नल यानी कि जो इन्वायरमेंट में तब्दीली हुई है हम उसका रिस्पॉन्स शो करते हैं, ठीक है। इसी तरह से देखिए सर्दियाँ आ रही हैं तो जो पहाड़ी इलाकों की भेड़ें होती हैं उन्होंने अपनी जो वूल है उसको बहुत ज़्यादा बड़ा कर लिया होगा, बना लिया होगा ताकि वो सर्दियों में रहने के काबिल हो सकें या सर्वाइव करने के काबिल हो सकें। तो पहली बात कि हमेशा एक ऑर्गेनिज्म का रिस्पॉन्स एक्सटर्नल इन्वायरमेंट में होने वाली तब्दीलियों की वजह से होता है। दूसरी वजह, दूसरी होती है इंटरनल रिदम। इंटरनल रिदम भी एक चीज़ होती है जो ऑर्गेनिज्म को बता रही होती है कि ख़ुद को प्रिपेयर कर लो, क्योंकि जैसे ही इन्वायरमेंट जो है उसमें कोई तब्दीली आएगी या एक्सोजीनस कोई stimulus होगा तो आप उसके अकॉर्डिंग रिस्पॉन्स कर सकें। अगर आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर एक वर्ड है सिंक्रोनिसिटी। सिंक्रोनिसिटी का मतलब है मुताबिकत, ठीक है। तो ऑर्गेनिज्म के अंदर एक रिदम होता है जो ऑर्गेनिज्म को बताता है कि ख़ुद को प्रिपेयर करना है ताकि जो माहौल में तब्दीली होगी, चाहे वो चौबीस घंटे की तब्दीली की बात कर रहे हो या तीन सौ पैंसठ दिनों की तब्दीली की बात कर रहे हो, वो ख़ुद को प्रिपेयर कर लेते हैं उस तब्दीली के लिए, ठीक हो गया। अच्छा, अब तीसरी इंपॉर्टेंट बात ये कि एक एक्सटर्नल stimulus और एक इंटरनल stimulus, ठीक है, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। तो हमारा जो तीसरा पॉइंट है वो यही कहता है कि ये दोनों के दोनों जब कॉम्बिनेशंस होते हैं ना, एक्सटर्नल रिदम और इंटरनल रिदम, उसकी वजह से जो मुताबिकत पैदा होती है या सिंक्रोनाइजेशन पैदा होती है वो एक ऑर्गेनिज्म के रिस्पॉन्स को परफेक्ट बनाती है और उसके सर्वाइवल में उसको हेल्प करती है।
याद रखिएगा ये जो हमारे biological rhythms हैं ये हमारे जीन्स में होते हैं, ये हमारे जीन्स में हमने इनहेरिट किए हुए होते हैं। हाँ, इसमें सब एक कमाल होता है इन्वायरमेंट का, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल हर जानदार की ये खूबी होती है कि उसने ख़ुद को बचाना है, ठीक है, ख़ुद की लाइफ को सेव करना है। लेकिन हाँ, अगर कोई एक ऑर्गेनिज़म ऐसा है जो जंगल में बैठा हुआ है तो डेफिनेटली अब वहाँ का इन्वायरमेंट ऐसा है जो थोड़ा सा डेंजरस है, तो ऑर्गेनिजम्स के यहाँ ज़्यादा सर्वाइवल स्ट्रेटजीज़ को अपनाया जाएगा। इसके बरक्स अगर कोई एनिमल ज़ू में है, सर्वाइवल के जीन तो उसके पास भी है ना कि उसने ख़ुद को सर्वाइव कराना है हर इन्वायरमेंट में, लेकिन उसको पता है कि यहाँ पर सब ठीक है, ठीक है, मुनासिब है, तो फिर उसने वो इतना ज़्यादा उसको शो नहीं करेगा अपनी सर्वाइवल स्ट्रेटजीज़ को, ठीक हो गया। तो रिदम हमेशा जीन्स का हिस्सा होते हैं। हाँ, इन्वायरमेंट जो होती है वो उस पर असरअंदाज ज़रूर होती है, ठीक हो गया। इसके बाद जो सबसे इम्पोर्टेंट बात होती है आ, कि हम जो हमारा बिहेवियर होता है हम उसको किस वक्त दिखाते हैं, वो हमेशा दो चीज़ों की वजह से होता है, ठीक है। एक होते हैं जी इन्वायरमेंट में होने वाले प्रोसेसेस और एक होते हैं हमारे अंदर होने वाले प्रोसेसेस, ठीक है, या इंटरनल rhythms. तो हमारा जो भी रवैया सामने आता है that is actually the combination of exogenous stimuli plus the internal rhythm, ठीक है। तो उसके नतीजे में हमारे रवैये जो हैं वो बहुत ज़्यादा पॉलिश होते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो उम्मीद है कि आपको आज का टॉपिक अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा। हमने आज बात की है biological rhythm की। आप ज़रूर सुनिएगा, अगर आपको इसके हवाले से कोई भी क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछिएगा। विद दिस, अल्लाह हाफिज़।